नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में B.Ed admission के लिए college आवंटन लिस्ट जारी। Bihar के एससी एसटी आवासीय विद्यालयों में नियुक्त होंगे 400 शिक्षक। अब वीआरसी वाले चौकीदार के वारिस को नहीं मिलेगी नौकरी। Bihar विधान परिषद में आज चार नवनिर्वाचित सदस्यों ने लिया शपथ। धोनी के आईपीएल खेलने पर सुरेश रैना ने किया खुलासा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में B.Ed admission के लिए college आवंटन लिस्ट जारी। बीते दिन मंगलवार को Lalit Narayan Mithila विश्वविद्यालय की ओर से दो वर्षीय B.Ed एवं Shiksha Shastri में admission लेने के लिए college आवंटन लिस्ट जारी कर दी गई है। बता दें कि यह लिस्ट merit के आधार पर जारी की गई है। वैसे अभ्यर्थी जो आवंटित college को स्वीकार करना चाहते हैं वे 10 मई से 22 मई तक इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। हालांकि इसके लिए अभ्यर्थी को W W W dot Bihar C E T B E D dash L N M U dot in पर जाना होगा। इसके साथ ही अभ्यर्थियों को तीन हजार रुपए आंशिक नामांकन शुल्क भी देने होंगे और पेपर सत्यापन किए जाने के बाद अभ्यर्थी को आवंटित college में ही admission लेना होगा। बता दें कि आवंटित college में admission लेने का समय 10 से 25 मई तक निर्धारित किया गया है। बता दें कि राज्य नोडल पदाधिकारी प्रोफेसर अशोक कुमार मेहता के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार राज्य के तीन सौ तिरालीस कॉलेजों में छत्तीस हजार एक सौ अट्ठासी सीटों पर अभ्यर्थियों को आवंटित किया गया है। Bihar विधान परिषद में आज चार नवनिर्वाचित सदस्यों ने लिया शपथ। आज यानी कि 10 मई को Bihar विधान परिषद के सेंट्रल हॉल में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के समक्ष विधान परिषद के सभापति देवेश चंद्र ठाकुर के द्वारा एमएलसी चुनाव में नवनिर्वाचित चार सदस्यों को शपथ दिलाया गया। बता दें कि आज जिन चार नवनिर्वाचित सदस्यों को शपथ दिलवाया गया है उनमें बीजेपी की तरफ से गया स्नातक सीट पर फिर से निर्वाचित हुए अवधेश नारायण सिंह, गया शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र से निर्वाचित जीवन कुमार, जेडीयू के सारण स्नातक सीट से निर्वाचित प्रोफेसर वीरेंद्र नारायण यादव और सारण शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र से निर्वाचित संजीव कुमार सिंह के नाम शामिल हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनमें से अवधेश नारायण सिंह, प्रोफेसर वीरेंद्र नारायण यादव और संजीव कुमार सिंह पहले से एमएलसी थे, लेकिन इनका कार्यकाल 11 मई को समाप्त हो रहा था। Purvanchal Express से जुड़ी पटना के लिए चार लेन सड़क। उत्तर प्रदेश के Purvanchal Express से एक और चार लेन सड़क को जोड़ा गया है जो Bihar की राजधानी पटना के लिए है। बता दें कि इन चार लेन के निर्माण होने से आप गंगा नदी के उत्तर की ओर यानी गाजीपुर, बलिया, छपरा होकर इस फोर लेन सड़क से आप बड़े ही आसानी से पटना आ सकेंगे और साथ ही इस सड़क से Bihar से दिल्ली जाना भी लोगों के लिए बेहद आसान होने वाला है। मालूम हो कि सड़क के निर्माण होने से Bihar के जिन जिले के लोगों को राहत मिलेगी उनमें छपरा, समस्तीपुर और वैशाली समेत कई जिले शामिल हैं। मालूम हो कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार एनएचएआई की ओर से एक सौ चौंतीस किलोमीटर के दायरे में बनने वाले इस ग्रीनफील्ड चार लेन हाईवे का टेंडर जारी कर दिया गया है और इसका निर्माण तीन हजार करोड़ रुपए की लागत से चार पैकेज में पूरा किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सड़क का निर्माण कार्य पूरा होने में दो साल का समय लग सकता है।
नाइजीरिया में Bihar व झारखंड के 150 लोग फंसे। नाइजीरिया में Bihar व झारखंड के 150 मजदूर ऐसे हैं जिन्होंने भारत सरकार को वीडियो संदेश भेजकर वापस देश बुलाने की गुहार लगाई है। वहीं दूसरी ओर इन मजदूरों के परिवारजनों के द्वारा भी सांसद व डीएम से मिलकर फंसे हुए लोगों को नाइजीरिया से अपने देश वापस बुलाने की गुहार लगाई गई है। मालूम हो कि सांसद डॉक्टर आलोक कुमार सुमन के द्वारा विदेश मंत्री एस जयशंकर को एक पत्र लिखकर नाइजीरिया में फंसे मजदूरों को वापस लाने की अपील की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि नाइजीरिया में फंसे मजदूरों के परिवार वालों के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार जिस कंपनी में वे काम कर रहे हैं उस कंपनी ने पिछले नौ महीने से भारतीय मजदूरों को वेतन नहीं दिया है और साथ ही पासपोर्ट भी रख लिया गया है। मालूम हो कि नाइजीरिया में Bihar के जिन जिलों के लोग अधिकतर फंसे हैं उनमें गोपालगंज, सिवान, बेगूसराय, मधुबनी और मोतिहारी के लोग शामिल हैं। अब वीआरएस वाले चौकीदार के वारिस को नहीं मिलेगी नौकरी। पटना हाईकोर्ट के द्वारा Bihar सरकार की तरफ से वर्षों से चलाए जा रहे प्रावधान की 20 साल की सेवा अवधि पूरा करने वाले कोई चौकीदार सेवानिवृत्ति से एक माह पहले अपनी मर्जी से पद छोड़ते हैं तो उनके उत्तराधिकारी को उनकी जगह बहाल कर लिया जाएगा को रद्द कर दिया गया है। यानी कि अब 20 साल की सेवा अवधि पूरा करने वाले कोई चौकीदार सेवानिवृत्ति से एक माह पहले अपनी मर्जी से पद छोड़ते हैं तो उनके वारिस को उनकी नौकरी नहीं मिलेगी। बता दें कि इसके लिए सरकार के द्वारा सभी डीएम को पत्र भेज दिया गया और साथ ही आवश्यक कार्रवाई करने का निर्देश भी दिया गया। मालूम हो कि यह फैसला हाईकोर्ट के दो जज पीबी बनर्जी एवं अरुण कुमार झा के द्वारा भागलपुर के एकचारी के देवमुनि पासवान की विशेष अनुमति याचिका पर सुनवाई करते हुए लिया गया है और कहा गया है कि गृह विभाग का यह प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 14 और 16 का उल्लंघन करता है। Bihar के एससी एसटी आवासीय विद्यालयों में नियुक्त होंगे 400 शिक्षक। वित्त विभाग की ओर से Bihar के अनुसूचित जाति व जनजाति आवासीय विद्यालयों में संविदा के आधार पर 400 शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर स्वीकृति प्रदान कर दी गई है। अब इसे कैबिनेट में भेजा जाएगा और जब इस प्रस्ताव पर कैबिनेट में मुहर लगा दिए जाएंगे तो इसकी बहाली की प्रक्रिया की शुरुआत कर दी जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन पदों पर नौकरी पाने के लिए अभ्यर्थियों के पास B.Ed की डिग्री होना अनिवार्य है। वहीं वैसे अभ्यर्थी जिनका चयन इन पदों के लिए हो जाएगा उन्हें मानदेय के रूप में तीस हजार रुपए दिए जाएंगे। मालूम हो कि यह बहाली एससी एसटी कल्याण विभाग की ओर से राज्य स्तर पर की जाएगी। हालांकि यह सभी काम इस प्रस्ताव पर कैबिनेट में मंजूरी मिलने के बाद ही शुरू किए जाएंगे। मुफ्त की डेढ़ एकड़ जमीन पर पुरी में गेस्ट हाउस बनाएगी Bihar सरकार। बीते दिन Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक से मिलने के लिए भुवनेश्वर पहुंचे थे। वहीं सीएम नीतीश और नवीन पटनायक के बीच बीते दिन हुई इस मुलाकात पर Bihar सरकार को एक बड़ी सफलता मिली है। दरअसल ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के द्वारा Bihar सरकार को Bihar भवन निर्माण के लिए पुरी जगन्नाथ धाम से मुफ्त में डेढ़ एकड़ जमीन देने की घोषणा की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस जमीन पर Bihar सरकार के द्वारा जो Bihar भवन का निर्माण करवाया जाएगा उसमें Bihar से आने वाले पर्यटक एवं श्रद्धालुओं को ठहरने समेत कई सुविधाएं दी जाएंगी।
Bihar बोर्ड दसवीं कंपार्टमेंटल परीक्षा का रिजल्ट आएगा इस दिन। आज यानी कि 10 मई को Bihar बोर्ड मैट्रिक कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा की शुरुआत हो गई है। बता दें कि यह परीक्षा 13 मई तक चलने वाली है। वहीं इस परीक्षा के लिए राज्य भर में कुल एक सौ उनचालीस परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें कुल बहत्तर हजार दो सौ छियासी परीक्षार्थियों के द्वारा परीक्षा दी जा रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह परीक्षा दो शिफ्टों में आयोजित की गई है, जिसमें से पहली शिफ्ट की परीक्षा की शुरुआत साढ़े नौ बजे से दोपहर बारह पैंतालीस बजे तक और दूसरी शिफ्ट दोपहर दो बजे से शाम पाँच पंद्रह बजे तक हो रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar school examination board BSEB कक्षा दसवीं कंपार्टमेंटल परीक्षा परिणाम 2023 जून 2023 में जारी किया जा सकता है, जिसे छात्र results dot Bihar board online dot com पर और Bihar board online dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर देख सकते हैं। नए सत्र में भी डिस्टेंस एजुकेशन ब्यूरो ने नहीं दी डिस्टेंस की मान्यता। डिस्टेंस एजुकेशन ब्यूरो के द्वारा नए सत्र में भी राज्य के किसी भी यूनिवर्सिटी को डिस्टेंस एजुकेशन की मान्यता नहीं दी गई है। वहीं एनओयू यानी कि नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी को भी केवल 2022 तक ही डिस्टेंस एजुकेशन में नामांकन लेने की मान्यता दी गई थी। ऐसे में अब सिर्फ इग्नू ही है जिसमें डिस्टेंस के तहत एडमिशन लिया जा सकता है। हालांकि यह भी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी है। दरअसल इस वर्ष यूजीसी की ओर से यह स्पष्ट कर दिया गया है कि डिस्टेंस एजुकेशन की मान्यता लेने के लिए यूनिवर्सिटी के पास नैक में ए ग्रेड होना चाहिए। ऐसे में एनओयू को फिलहाल नैक से मान्यता नहीं मिली है। हालांकि एनओयू के द्वारा यह दावा किया गया है कि सत्र का नामांकन शुरू होने से पहले वह नैक की मान्यता प्राप्त कर लेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फिलहाल यूजीसी के द्वारा पूरे देश में 16 में से सिर्फ 6 यूनिवर्सिटी को डिस्टेंस एजुकेशन में नामांकन की अनुमति दी गई है। रोहतास के डीएम ने अधीनस्थ ऑफिसर से रचाई शादी। बीते दिन Bihar के रोहतास के चर्चित डीएम धर्मेंद्र कुमार ने अपनी पहली शादी के नाकाम होने के बाद पटना कृषि विभाग में ओएसडी के पद पर नियुक्त अनु पांडे के साथ शादी कर ली है। बता दें कि इन दोनों की पहली मुलाकात वर्ष 2021 में हुई, जब धर्मेंद्र कुमार की पोस्टिंग सासाराम में जिला अधिकारी के रूप में की गई थी। उस दौरान सासाराम के समाहरणालय में डिप्टी कलेक्टर के रूप में अनु पांडे भी पदस्थापित थी। बताया जाता है कि उसी दौरान दोनों के बीच नजदीकियां बढ़ने लगी थी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि डीएम धर्मेंद्र कुमार की पहली शादी वर्ष 2015 में 11 मार्च को पटना जिला अंतर्गत बाढ़ निवासी आशीर्वाद पाइप और कामधेनु सरिया के मालिक विनय की बेटी वत्सला सिंह से हुई थी, लेकिन कुछ दिनों बाद एक दूसरे से असहज महसूस करने के कारण इन्होंने एक दूसरे से तलाक ले लिया था। पटना में छह दिनों तक 24 घंटे चलेगा लंगर। Bihar की राजधानी पटना के नौबतपुर के तरेतपाली में 13 से 17 मई तक चलने वाले बाबा बागेश्वर के हनुमत कथा और प्रवचन में सुदर्शनाचार्य महाराज के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार मंदिर प्रांगण के बाहर 6 दिनों और 24 घंटे तक लंगर चलेगा। उन्होंने बताया कि अगर इस लंगर में 10, 15 या 20 लाख लोग भी आएंगे तो उन्हें भूखे नहीं लौटना होगा। बता दें कि इस लंगर के लिए नौबतपुर प्रखंड के लगभग 250 गांव से दान दिया जा रहा है, जो मठ तक कल यानी कि 11 मई तक पहुंच जाएगा और फिर 12 मई से अटूट लंगर शुरू हो जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस कार्यक्रम के दौरान धीरेन्द्र शास्त्री प्रवचन स्थल पर जाने से पहले मठ में आएंगे और यहां सबसे पहले मठ में स्थापित श्री राम, जानकी, लक्ष्मण और हनुमान की प्रतिमा का दर्शन करेंगे और फिर उन्हें तमिलनाडु के कांचीपुरम से मंगाए गए वस्त्र को प्रदान किया जाएगा।
पूर्व आईएएस एसोसिएशन ने आनंद मोहन की रिहाई को लेकर मुख्यमंत्री को लिखा पत्र। Bihar के पूर्व सांसद और बाहुबली आनंद मोहन की रिहाई को लेकर पूर्व आईएएस एसोसिएशन के अध्यक्ष बीबी लाल के द्वारा Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को पत्र लिखा गया है और कहा गया है कि आनंद मोहन की रिहाई के फैसले को वापस लिया जाए। बता दें कि उन्होंने पत्र में लिखा है कि हम आईएएस जी कृष्णैया के हत्यारे को आपसे रिहा करने के फैसले पर पुनर्विचार करने और न्याय सुनिश्चित करने का आग्रह करते हैं। दोषियों को कानून के अनुसार सजा मिलनी चाहिए और ऐसे अपराधों को हल्के में नहीं लिया जाना चाहिए। हम आपसे अनुरोध करते हैं कि सिविल सेवकों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए सभी आवश्यक कदम उठाएं और उन्हें बिना किसी भय या धमकी के काम करने के लिए अनुकूल वातावरण प्रदान करें। इन दोषियों की रिहाई जी कृष्णैया की स्मृति के साथ घोर अन्याय है। हम आशा करते हैं कि आप हमारे अनुरोध पर विचार करेंगे और इस संबंध में उचित कार्रवाई करेंगे। Bihar के मुख्यमंत्री बनने पर Chirag पासवान का बयान आया सामने। लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष Chirag पासवान के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए अपने से जुड़े कई सवालों का जवाब दिया गया। उन्होंने गठबंधन को लेकर कहा कि अभी इसको क्लियर करने की जरूरत भी नहीं है। जब आप गठबंधन राजनीति की बात करते हैं तो चुनाव के समीप आने पर ही तय होगा कि स्टैंड क्या है। अभी बहुत ज्यादा क्लियरिटी की जरूरत नहीं है। फिलहाल मेरी प्रायोरिटी अपने संगठन और जनाधार को मजबूत करने की है। जब चुनाव समीप आएगा तो गठबंधन का फैसला भी लिया जाएगा। वहीं शादी के सवाल पर Chirag पासवान ने कहा कि प्रभु इस पर कुछ नहीं कहूंगा। इसके साथ उन्होंने नरेंद्र मोदी के हनुमान वाले सवाल का जवाब देते हुए कहा कि ये सवाल मेरी प्राथमिकता में नहीं है। हाँ, हनुमान का जिक्र आपने किया है। मेरे संबंध प्रधानमंत्री जी से काफी अच्छे हैं। मैंने उनका हमेशा सम्मान किया है। इसे राजनीतिक नफा नुकसान से देखने की जरूरत नहीं है। धोनी के आईपीएल खेलने पर सुरेश रैना ने किया खुलासा। पिछले काफी दिनों से ऐसी चर्चा हो रही थी कि चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी का यह आखिरी आईपीएल मैच हो सकता है, लेकिन इस पर आधिकारिक रूप से कोई पुष्टि नहीं की गई थी। लेकिन इसी बीच महेंद्र सिंह धोनी के द्वारा एक ऐसा बयान दिया गया था जिसे सुनकर यह कयास लगाए जाने लगे थे कि यह उनका आखिरी आईपीएल नहीं हो सकता है। वहीं अब इस मुद्दे पर भारत के पूर्व क्रिकेटर और चेन्नई के साथ चार बार के आईपीएल विजेता सुरेश रैना के द्वारा एक बड़ा खुलासा किया गया है। बता दें कि यह खुलासा उन्होंने जियो सिनेमा के एक आभासी बातचीत में की है। उन्होंने कहा कि वो तो बोल रहे हैं कि मैं ट्रॉफी जीतकर एक साल और खेलूंगा। अब और जैसा कि बहुत से लोग देख सकते हैं, मैच के बाद प्रस्तुति समारोह के अंत के बाद हमेशा धोनी की पाठशाला होती है, लेकिन यह उनका निर्णय है कि वह कैसा महसूस करते हैं कि उनका शरीर कैसा चल रहा है, उसके आधार पर वह फैसला करेंगे। उनके साथ समय बिताने के आधार पर मुझे लगता है कि उन्हें एक और साल खेलना चाहिए। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी बुधवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव सात एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है।
जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपये प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो तीन रुपये प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, मोटू रंगीला, कन्हैया कुमार, के के सिन्हा, शंकर मुखिया, रंजीत मिश्रा, नौसद अंसारी, रवि कुमार राम, अंशु प्रिया, अनवर करीम खान, योगेंद्र रजक, बाबूलाल मरांडी, के के सिन्हा, सुरुचि कुमारी, सुरेश ओरम, मोहम्मद सकीर हुसैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार क्या आने वाले समय में Chirag पासवान मुख्यमंत्री का चेहरा हो सकते हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।